स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI की Employability skills का जो नया पीडीएफ जारी हुआ था उसको हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट कर चुके थे। पार्ट वाइज आपके हम सारे क्वेश्चंस यहाँ पे करवा रहे हैं। 505 क्वेश्चंस उसमें थे निमी भारत स्किल्स पे जो जारी किया गया था। अभी के लिए फ़िलहाल उसको हटाया भी गया, बट फिर से आ भी सकता है। तो हमने सोचा जो पहले वाले पुराने पीडीएफ थे उनको आपका हमने कंप्लीट ही करवाया, क्यों ना इसको भी अब स्टार्ट किया गया, इसको कंप्लीट ही कर लिया जाए। ठीक है, तो आज इसमें हम लोग करेंगे Part 7. इससे पहले हम लोग छः पार्ट कर चुके हैं एंड उस छः पार्ट में हम लोगों ने दो मॉड्यूल ख़त्म किया है। जैसे पहला था इंग्लिश लिटरेसी एंड सेकंड था कम्युनिकेशन स्किल्स। तो उसके जितने क्वेश्चन थे हम कर चुके हैं। आज हम लोगों का स्टार्ट करेंगे IT literacy, फिर से क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट रहेगा। बाकी के छः पार्ट आपने नहीं देखे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया, वहाँ से आप जाके ज़रूर देखिएगा। एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके इस तरह से बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा। और वीडियो अगर थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये सभी एक वर्षीय व फ़र्स्ट ईयर ट्रेड के लिए। अगर आप सेकेंड ईयर में एंड आप Employability स्किल पढ़ना चाहते हैं तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट है, उसमें आप जाके टोटल ग्यारह पार्ट में चार सौ अट्ठारह क्वेश्चन आप जाके पूरा देख सकते हैं। हमने ऑलरेडी उसको पहले ही बना दिया है। यहाँ पे एक बार फिर से अगर मॉड्यूल आपको दिखा दें, हर पार्ट में हम इसको आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे अभी हम लोग इक्यासी और तिहत्तर ये दोनों क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। मतलब हम लोगों ने टोटल वन फिफ्टी फोर क्वेश्चन अभी तक कंप्लीट कर लिया है। आज हम लोग IT literacy start कर रहे हैं, इसको हम लोग टोटल ती, आ, तीन पार्ट में इसको भी हम लोग कंप्लीट कर देंगे। इसके बाद स्टार्ट होगा एंटरप्रेन्योरशिप। तो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। जैसे सब पार्ट में रखते हैं, इसमें भी आपका एक लास्ट का क्वेश्चन हमने आपके लिए रखा है जो कि प्रीवियस पार्ट से है एंड वो है बोनस क्वेश्चन। उसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आएगी तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से यूट्यूब को लगता है शायद वीडियो अच्छी है तो और लोगों तक भी वो इस वीडियो को पहुँचाता है। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, space is the brain of the computer. Computer का ब्रेन क्या है? कंप्यूटर आप सभी ने देखा होगा, कंप्यूटर में हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर से मिलके बना होता है कंप्यूटर। उसमें आपने बहुत सारे उसके जो चीज़ें देखी होंगी, जैसे मॉनिटर देखा होगा, सीपीयू देखा होगा, कीबोर्ड देखा होगा, माउस देखा होगा, ठीक, बहुत सारी चीज़ें जो कंप्यूटर में पूरी अटैच्ड रहती हैं, तब वो मिलकर एक बनाते हैं कंप्यूटर। जैसे ये है आपका मॉनिटर, ये है आपका सीपीयू, ये है कीबोर्ड, ये है माउस, इसी के साथ फिर अटैच होता है आपका प्रिंटर, स्कैनर, म्यूजिक सिस्टम, बहुत सारी चीज़ें आप इसके साथ जोड़ सकते हैं जिनको हम पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं। ठीक है, तो कंप्यूटर का बेसिकली जो मस्तिष्क है वो होता है आपका सीपीयू, जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, यही इसका ब्रेन है, इसी में सारी कैलकुलेशन, सारी प्रोसेसिंग सब कुछ इसी में होती है जो आपको फिर मॉनिटर पे डिस्प्ले होती है। अगला क्वेश्चन है second, space allows the user to input letters, numbers and other symbols into a computer. ऐसी कौन सी चीज़ है कंप्यूटर की जो यूजर को, उपयोगकर्ता को कंप्यूटर में अक्षरों, संख्याओं और अन्य प्रतीकों को इनपुट करने की अनुमति देती है? तो ऐसी क्या चीज़ है? माउस है, कीबोर्ड है, डेस्कटॉप है या डिजिटल कैमरा है। तो कीबोर्ड से ही आप जो है नंबर, अक्षर या जो भी चीज़ें हैं आप इससे क्या कर सकते हैं, इंटर कर सकते हैं। इसमें जो आपकी डिफरेंट बटन, इधर न्यूमेरिक, इधर अल्फ़ाबेटिक, ठीक है, ऊपर फंक्शनल की हैं, यहाँ पे सिंबल्स हैं, सब कुछ आप यहाँ से यूज कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है तीन number, which among the following is not an input output device. निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस नहीं है। देखिए डिवाइसेस कंप्यूटर में बेसिकली क्या एक इनपुट डिवाइस होती है। इनपुट डिवाइस ऐसी डिवाइस है जिससे आप कोई इनपुट कंप्यूटर को देते हैं। जैसे कीबोर्ड पे आप कोई चीज़ टाइप करें तो आप इनपुट दे रहे हैं एंड उसका आउटपुट आपको कहाँ मिल रहा है, मॉनिटर पे। ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इनपुट एंड यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा इसमें आउटपुट डिवाइस नहीं है। मॉनिटर क्या हुआ, आउटपुट हुआ। स्पीकर में आप कोई गाने प्ले करते हैं तो आपको आउटपुट में वो गाना सुनाई देता है तो वो भी आउटपुट हुआ। प्रोजेक्टर पे आप कोई चीज़ डिस्प्ले पे दिखा देते हैं वो प्रोजेक्ट करता है बाकी स्क्रीन पे, तो वो भी आपका आउटपुट डिवाइस हुआ। माउस जो है आपका ये एक इनपुट डिवाइस है, क्योंकि माउस से आप राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक जो है स्वाइप ये सब आप कर सकते हैं। तो माउस आपका जो है आउटपुट डिवाइस यहाँ पे नहीं है, ठीक है। माउस क्या हो गया आपका, आउटपुट डिवाइस नहीं है इसमें से। क्वेश्चन नंबर फोर है, in a computer space performs calculation and takes all the decisions. Computer जो है उसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो सारी कैलकुलेशन को और सारे डिसीजंस को मतलब निर्णयों को वही लेता है। सीपीयू है, मॉनिटर है, माउस है या हार्ड डिस्क है। राइट आंसर आपका सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। जैसे हमारे शरीर में सारे डिसीजंस सारे कैलकुलेशन कौन करता है, हमारा ब्रेन करता है, मस्तिष्क करता है। ऐसे कंप्यूटर के केस में सारे कैलकुलेशंस सारे डिसीजंस कौन लेता है, वो लेता है सीपीयू आपका। सबने देखा होगा सीपीयू इस तरह का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, which key of the keyboard allows you to move to the beginning of the next line. Keyboard की ऐसी कौन सी की है जो आपको जो अगली पंक्ति होती है उसके आरंभ में जाने की अनुमति देती है? Enter key, caps lock, numeric key या स्पेस। तो देखिए इंटर की जो होती, मान लीजिए आप कुछ इस तरह से लिख रहे हैं ए बी सी, अब डी आप अगर यहाँ से लिखना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, इंटर की जैसे आप दबा देते हैं, आप सीधे यहाँ आके पहुँच जाता है आपका कर्सर, फिर आप यहाँ से टाइप करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यही यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा इंटर की। कैप्स लॉक से क्या होता है, आप कैप्स लॉक अगर प्रेस कर देते हैं सारे जो कैपिटल हैं लेटर हैं, कैपिटल लेटर नहीं अपर केस में लिखे जाते हैं, ठीक। न्यूमेरिक की से आप नंबर टाइप कर सकते हैं, स्पेस से आप क्या कर सकते हैं, दो अक्षरों के बीच में स्पेस दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है question number six, starting a computer is also called as. Computer जो हम शुरू करते हैं उसे हम और एक चीज़ क्या कह सकते हैं, रनिंग, स्कैनिंग, बूटिंग या ऑपरेटिंग। तो उसे हम बोलते हैं बूटिंग, ठीक है। बूट करना बोलते हैं, स्टार्ट करने को ही और क्या बोलते हैं, बूट करना बोलते हैं, बूट या रिबूट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है seven, arrange the following in a sequence for connecting a phone to the computer.
तीन यहाँ दिया है, locate the phone folder on the computer and transfer the files, turn both your phone and computer on, connect USB wire to your phone and the computer. यानी यहाँ कह रहा है फ़ोन को कंप्यूटर से आपको जोड़ने के लिए निम्नलिखित को एक क्रम में व्यवस्थित करना है। ए है आपका कंप्यूटर पर फ़ोन फोल्डर का पता लगाएं और फाइलें स्थानांतरित करें। बी है अपने फ़ोन और कंप्यूटर दोनों को ऑन करें पहले, एंड सी है यूएसबी वायर को अपने फ़ोन और कंप्यूटर से कनेक्ट करें। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, दोनों को ऑन करेंगे, फिर यूएसबी केबल से अपने फ़ोन को कंप्यूटर से कनेक्ट करेंगे एंड उसके बाद आप फोल्डर, फ़ोन का जो फोल्डर होगा उसको लोकेट करके फाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे सीक्वेंस क्या हुआ, पहले बी हुआ, फिर सी हुआ, फिर ए हुआ। राइट आंसर क्या हो गया, B C A, option D आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है ये आईटी लिटरेसी का, the space serves as an interface between the computer and the user. इसमें से क्या ऐसी चीज़ है जो कंप्यूटर और यूजर यानी उपयोगकर्ता के बीच एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। इंटरफेस का बेसिकली मतलब ये होता है कि जैसे आपको एग्जांपल दें हम, आपको मान लीजिए तमिल नहीं आती या आपको मान लीजिए फारसी, कुछ भी एक ऐसी लैंग्वेज जो आपको नहीं आती है एंड सामने वाला उस चीज़ को बोल रहा है, तो बीच में हम क्या करते हैं, किसी एक ऐसे आदमी को ले आते हैं जो उस चीज़ को ट्रांसलेट करके आपकी भाषा में बोल सके। बेसिकली वही है आपका इंटरफेस कि आप उसको समझ पाओ। तो कंप्यूटर और यूजर के बीच में जो इंटरफेस होता है वो होता है उसका ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम ही है जो चीज़ों को इस तरह से डिस्प्ले करता है कि आप उसको देख पाते हैं। बाकी उसके अंदर कितनी बड़ी प्रोग्रामिंग चल रही, कितनी बड़ी वहाँ पे अंदर कैलकुलेशन चल रही, वो चीज़ें आपको अगर स्क्रीन पे दिखेंगी तो शायद आप कुछ नहीं समझ पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है किसी कंप्यूटर का, जो ओएस होता है, जिसे हम लोग विंडोज़ कहते हैं, विंडोज़ सेवन, विंडोज़ एट, विंडोज़ टेन, ये क्या है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, यही आपको कंप्यूटर से कनेक्ट करने में हेल्प करते हैं, जिससे आप कंप्यूटर पे कोई काम कर पाते हैं। अगला क्वेश्चन है, operating systems have a special language called. अब ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसकी लैंग्वेज ऐसे हमारी आपकी तरह हिंदी इंग्लिश नहीं होती है कि इस तरह से वो कोई लैंग्वेज अपनी यूज करेगा। उसकी एक विशेष लैंग्वेज होती है, उसे क्या कहते हैं, बाइनरी लैंग्वेज कहते हैं, एसएस कोड कहते हैं, लिनक्स कोड कहते हैं या रिबूट कोड कहते हैं। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम की एक विशेष भाषा होती है जिसे हम कहते हैं बाइनरी लैंग्वेज। क्या कहते हैं, बाइनरी लैंग्वेज। आप लोगों ने भी यह, वो बाइनरी एंड डेसिमल का कन्वर्जन किया होगा ना, जीरो वन जीरो वन सिक्स में चलता है, तो वही है यहाँ पे बाइनरी लैंग्वेज होती है कंप्यूटर्स की। अगला क्वेश्चन नंबर दस है, Microsoft Edge was introduced with Windows ten and replaced as the default web browser. जो माइक्रोसॉफ्ट एज को विंडोज़ टेन के साथ पेश किया गया था और एक कोई ऐसा ब्राउज़र था जिसे डिफ़ॉल्ट वेब ब्राउज़र के रूप में बदल दिया गया था माइक्रोसॉफ्ट में। तो आप सभी ने देखा होगा कंप्यूटर माइक्रोसॉफ्ट में जब आप देखते होंगे तो इंटरनेट एक्सप्लोरर एक ऐसा ब्राउज़र होता है जो इनबिल्ट होता है आपके सिस्टम में। बाकी गूगल क्रोम, सफारी या मोजिला फायरफॉक्स भी आपके ब्राउज़र हैं जिन्हें आप अलग से इंस्टॉल करते हैं। तो राइट आंसर क्या है आपका, इंटरनेट एक्सप्लोरर। कुछ इस तरह का सिंबल आपको इसका देखने को मिलता है किसी भी कंप्यूटर में।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11 है, is the operating system of Apple. Apple का ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है आप सबने सुना होगा। एप्पल के फ़ोन्स भी आते हैं, बहुत महंगे आते हैं, हाँ, लैपटॉप भी आते हैं, आईपॉड सब, सब कुछ आते हैं उसके। तो उसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम है क्या है? जैसे आपके कंप्यूटर में तो विंडोज़ हो गया जनरली माइक्रोसॉफ्ट का, उसमें क्या है? लिनक्स है, विंडोज़ है, मैक ओएस है या सफारी है। तो वहाँ पे आपका है मैक ओएस। क्या है? मैक ओएस सॉफ्टवेयर जो है ये ऑपरेटिंग सिस्टम किसका है? एप्पल का है। अगला क्वेश्चन है 12 है, which among the following is the primary storage device. इसमें से कौन सा प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? देखिए स्टोरेज डिवाइसेस कई तरह की होती हैं, प्राइमरी होती है, सेकेंडरी होती है एंड टर्शियरी होती है। जिसमें से प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस आपका क्या होता है? जो रैम एंड रोम है, जिसको हम बोलते हैं random access memory and read only memory, ये आपके प्राइमरी स्टोरेज होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं ये? प्राइमरी स्टोरेज होते हैं आपके। हार्ड डिस्क हो गया, मेमोरी कार्ड हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, ये सब आपका क्या होता है? सेकेंडरी स्टोरेज होता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपका रैम एंड रोम दिखता है आपको। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, space is also a form of data storage that can not be easily altered और रिप्रोग्राम्ड। स्पेस भी एक डेटा स्टोरेज का रूप है जिसे आसानी से बदला या पुनः प्रोग्राम नहीं किया जा सकता है। रैम, रोम, मेमोरी कार्ड या हार्डवेयर। तो यहाँ पे जो रोम है आपका रीड ओनली मेमोरी है, ये एक डेटा स्टोरेज ऐसा है जिसको हम आसानी से अल्टर या रीप्रोग्राम नहीं कर सकते किसी भी कंप्यूटर, किसी भी लैपटॉप में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 14, which among the following is not a tertiary storage device. इसमें से कौन सा एक जो है टर्शियरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है? तो देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा कहीं ना कहीं गलत भी है आपका। अब इसमें क्या है, टर्शियरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है पूछा गया, तो देखा जाए तो हार्ड डिस्क, मेमोरी कार्ड ये भी आपके टर्शियरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है, बट फिर भी यहाँ पे हम जो सबसे बेस्ट सूट करता है ऑप्शन वो सूट करता है रैम, क्योंकि रैम क्या है आपका प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है, इसलिए यहाँ पे इसको सही किया गया। जनरली आप अगर देखेंगे, हम इसको थोड़ा सा बल्कि जूम भी कर देते हैं, ठीक है। प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस में क्या होता है कि जो आपकी मेन मेमोरी होती है उसे हम प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस कहते हैं, ठीक है। कैश मेमोरी, मेन मेमोरी, जो भी आपकी random access memory, RAM, ROM, ये सब क्या है, प्राइमरी स्टोरेज है। देन आपके जो इनपुट चैनल्स होते हैं, जैसे आपका हार्ड डिस्क हो गया, रिमूवेबल मीडियम में जैसे सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, ये सब आपके क्या होते हैं, सेकेंडरी डिवाइस होते हैं। एंड टर्शियरी में अगर आप आएंगे, जैसे आपका मैग्नेटिक टेप हो गया, ये सब आपके जो होते हैं ये होते हैं टर्शियरी स्टोरेज डिवाइस। तो यहाँ पे देखा जाए तो एक तरह से ये भी आपका सेकेंडरी था, ठीक है, तो उस केस में सही ये भी हो सकता है, लेकिन जो बेस्ट सूट करता है वो रैम सूट करता है, एंड आपके पीडीएफ में भी आपको रैम आंसर यहाँ पे सही मिलेगा।
अगला क्वेश्चन है 15, space is a storage device which is used in mobile phones, digital cameras and M P three players. यहाँ पे, अ, स्पेस एक स्टोरेज डिवाइस है जिसका उपयोग मोबाइल फ़ोन, डिजिटल कैमरा और एम पी थ्री प्लेयर में किया जाता है। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में कौन सा स्टोरेज डिवाइस यूज़ करते हैं या कैमरा में कौन सा स्टोरेज डिवाइस यूज़ करते हैं? Memory card, hard disk, ROM, optical या डिस्क, सॉरी ये ऑप्टिकल डिस्क यहाँ आएगा, ये रोम है एंड ऑप्शन डी है आपका ऑप्टिकल डिस्क, ठीक है, ऑप्टिकल डिस्क। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है मेमोरी कार्ड। आप सब लोग, हम लोग क्या यूज़ करते हैं? मेमोरी कार्ड यूज़ करते हैं। एक सौ अट्ठाईस जी बी, चौंसठ जी बी इस तरह के मेमोरी कार्ड्स आते हैं जो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में, डिजिटल कैमरा में या एम पी थ्री प्लेयर में यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है 16, which shortcut is use to save a Word file in M S Word. M S Word में किसी वर्ड फाइल को सेव करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? देखिए एम एस वर्ड हो, एम एस एक्सेल हो या एम एस पावर पॉइंट हो, ठीक है, बेसिकली आप कहिए माइक्रोसॉफ्ट हो, तो उसमें कुछ शॉर्टकट कीज़ हैं जिनका प्रयोग हम करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कामों को बहुत आसानी से करने के लिए, ठीक है। तो उसी में से एक शॉर्टकट की होती है सेव करने के लिए, तो वो होती है आपकी कंट्रोल प्लस एस। कंट्रोल के साथ आप एस बटन को प्रेस करते हैं तो कोई भी जो फाइल पे आप काम कर रहे हैं वो सेव हो जाती है। एंड बीच बीच में ये चीज़ करते रहना चाहिए, अदरवाइज आप कंप्यूटर पे काम करते रहेंगे और सपोज करिए लाइट चली गई या किसी रीजन से आप उसको शट डाउन कर दिए तो जो आप काम किए रहेंगे वो फाइल आपकी पूरी चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ शॉर्टकट हैं जिनका हमने एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगा दिया है, जैसे ए एल टी एफ है, फाइल मेनू ऑप्शन का है। इस तरह से आप देखिए यहाँ पे कंट्रोल ए सेलेक्ट ऑल का होता है, कंट्रोल एफ फाइंड का होता है, कंट्रोल एक्स कट्स करना चाहिए, सेलेक्टेड आइटम को आप कट कर सकते हैं फिर उसे कहीं पेस्ट कर सकते हैं। शिफ्ट प्लस डिलीट से होगा जो कट सेलेक्टेड आइटम हो कट जाएगा आपका। कंट्रोल प्लस सी से कॉपी होता है, कंट्रोल प्लस इंसर्ट से कॉपी हो जाता है सेलेक्टेड आइटम जो है, ठीक। कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट होता है, शिफ्ट प्लस इंसर्ट से भी पेस्ट होता है, ठीक है। साथ ही यहाँ आप देखेंगे control plus shift plus end, control plus end, इन सबसे जैसे कंट्रोल प्लस इंड दबाते हैं आप डॉक्यूमेंट के एकदम एंड वाले पेज पे चले जाएंगे, कंट्रोल होम दबाएंगे आप होम वाले पेज पे चले आएंगे। तो ये सारे कुछ शॉर्टकट्स हैं जो आप लोग याद कर लीजिएगा, इनसे क्वेश्चंस जरूर आते हैं। तो कंट्रोल एस किसका हो गया, फाइल को सेव करने के लिए। अगला क्वेश्चन है 17, space is the default extension of M S Word file. M S Word फाइलों का जो डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन है वो क्या रहता है? तो एम एस वर्ड फाइल जो सेव होती है हमेशा वो सेव होती है डॉट, दो चीज़ें रहती, कई बार डॉट डी ओ सी रहती है, कई बार आपका जो अभी लेटेस्ट विंडोज आया उसमें डॉट डी ओ सी एक्स रहता है, ठीक है। ये एम एस वर्ड का है। मान लो एम एस पावर पॉइंट की बात करें तो वो रहता है आपका डॉट पी पी टी या पी पी टी एक्स। एक्सेल का रहता है डॉट एक्स एल एस या एक्स एल एस एक्स, ठीक है। तो ये सारी आपके क्या रहते हैं, शॉर्टकट रहते हैं। जैसे इमेजेज का रहता है डॉट जे पी जी या जे पी ई जी या जी I F या पी एन जी, ठीक है। इसी तरह से सभी फाइल्स के क्या हैं, अपने एक एक्सटेंशन होते हैं।
ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 18 है, which shortcut is use to open an existing file in M S Word. M S Word में कोई एग्जिस्टिंग फाइल हो पहले से, उसे ओपन करने के लिए कौन सा शॉर्टकट यूज करते हैं? Control plus N, alt plus O, L T plus existing, control plus O. तो कंट्रोल प्लस ओ अगर आप प्रेस करते हैं तो एग्जिस्टिंग फाइल एम एस वर्ड में क्या हो जाएगी, ओपन हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है 19, arranging words are creating different styles of words on M S Word is called as. M S Word पर शब्दों को व्यवस्थित करना या शब्द की विभिन्न शैलियों को बनाना कहलाता है। कलरिंग, मॉडिफाइंग, एडिटिंग या फॉर्मेटिंग। तो उसे हम कहते हैं फॉर्मेटिंग, यानी वर्ड्स जो हैं, जो भी उनकी स्टाइल है उसको हम क्या करें, अलग-अलग फॉर्मेट में चेंज करें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 है, in M S Word to select the whole file which shortcut combination is used. M S Word में पूरी फाइल का चयन करने के लिए किस शॉर्टकट संयोजन का उपयोग किया जाता है, शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। अभी हम लोगों ने पीछे डिस्कस की थी, क्या है वो, कंट्रोल प्लस ए है, option A control plus A का। क्वेश्चन नंबर 21 है, which among the following is not a command of formatting tool bar. निम्न में से कौन सा फॉर्मेटिंग टूल बार का कमांड नहीं है? बोल्ड, इटैलिक, फॉन्ट कलर या कट। तो फॉर्मेटिंग टूल बार में बोल्ड भी आता है, आप लेटर को बोल्ड कर सकते हैं या उसको पतला कर सकते हैं। इटैलिक मीन्स उसको तिरछा कर सकते हैं, फॉन्ट का कलर बदल सकते हैं, ये तीनों आता है। लेकिन जो कट कमांड है ये इसमें नहीं आती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया, option D cut. Question number 22 है, space tab is use to insert charts, graphs, images and page number into a Word file. किस टैब का उपयोग चार्ट, ग्राफ, इमेज और पेज नंबर को वर्ड फाइल में डालने के लिए किया जाता है? स्टैंडर्ड टैब का, फॉर्मेटिंग टैब का, इंसर्ट टैब का या रिव्यू पेन का। यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, इंसर्ट टैब का। कुछ इस तरह से आपको इंसर्ट टैब दिखता है, जिसमें आप देखें जैसे इंसर्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आएगा pictures, tables, clip art, shape, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप क्या कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर 23 है, in M S Word to close the document which shortcut combination is used. M S Word में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए किस शॉर्टकट संयोजन का उपयोग किया जाता है? Control plus B, shift plus F four, A L T plus F four या कंट्रोल प्लस एल। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है अल्ट प्लस एफ फोर, यानी A L T plus F four अगर आप दबाते हैं तो भी जो डॉक्यूमेंट है वो क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 24, in M S Word when you open a new blank document the cursor appears on the. अब एम एस वर्ड है, मान लीजिए आपने कोई ऐसा एम एस वर्ड की एक फाइल खोली तो कर्सर सबसे पहले कहाँ दिखना शुरू होता है, यहाँ पे।
ठीक है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये हो गया आपका लेफ्ट, ये हो गया राइट। तो कहाँ पे दिख रहा है, टॉप लेफ्ट में। ठीक है, कर्सर हमेशा वहाँ दिखता है, वहाँ से फिर आप जहाँ आप चाहें वहाँ ले जाकर उसको वहाँ से टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे आप नया फाइल खोलते हैं एम एस वर्ड का, कर्सर कहाँ दिखा आपको, टॉप लेफ्ट में। ठीक है, टॉप लेफ्ट के पास आपको दिख गया वो। अगला क्वेश्चन है 25, space lets the user to type upper case letters or characters when used in combination with other another. उपयोगकर्ता को दूसरे के साथ कॉम्बिनेशन में उपयोग किए जाने पर अपर केस अक्षर या वर्ण को टाइप करने देता है। तो जब भी आपको पहला करेक्टर या कोई लेटर अपर केस में टाइप करना होता है, अगर सारे अपर केस में करने तो आप कैप्स लॉक दबाते हैं, अदरवाइज आप अगर शिफ्ट दबा के फिर आप कोई भी लेटर दबाते हैं तो हमेशा किस में लिखा जाता है, कैपिटल लेटर में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन ए, शिफ्ट बटन के साथ आप कोई भी अक्षर प्रेस करेंगे तो हमेशा वो अपर केस में लिखा जाएगा। ठीक है, इसके बाद पच्चीस क्वेश्चन हो गए। अब बात करें बोनस क्वेश्चन की, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना है। यहाँ पे बोनस क्वेश्चन है आपका पार्ट नंबर सिक्स या फाइव सिक्स से है। Which of these is not an online job search platform, इनमें से कौन एक ऑनलाइन जॉब सर्च का प्लेटफॉर्म नहीं है? इंडीड, ग्लासडोर, स्नैपचैट या लिंक्डइन। तो जो भी राइट आंसर हो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। एंड वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। Part 7 ये है, पार्ट 8 एंड पार्ट 9 में हम लोग आईटी लिटरेसी फिनिश कर देंगे। इसके बाद आगे के मॉड्यूल्स में हम लोग चलेंगे। वीडियो अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ में अपने दोस्तों के साथ अपने सभी ग्रुप्स में शेयर कीजिएगा और चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइएगा। जैसे ही सारे पार्ट कंप्लीट होते हैं हम आपको इसका पीडीएफ हिंदी इंग्लिश वाला मिक्स करके जरूर दे देंगे। थैंक यू वेरी मच, बने रहेगा तब तक चैनल पे।